हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है Mr. Bablu Nisha vlog को। फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आई होप आप सभी ठीक ही होंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, मॉर्निंग का समय है, मेरा सारा घर का काम हो गया, मैं चाय भी पी चुकी हूँ और मैं खाना बनाने की तैयारी कर रही हूँ। आज मैं सरसों की सब्ज़ी बनाऊँगी आलू वाली। और इधर मेरा कढ़ाई में आलू भून रहा है, भुन जब तक भून रहा है तो मैं मसाले का पेस्ट बना लेती हूँ। आज मेरा मसाले का पेस्ट बन चुका है और मेरा आलू भी भुन चुका है, तो मैं इस आलू को साइड में निकाल के रख दी हूँ और फिर मैं तड़का लगाने जा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हरी मिर्च और मेथी और जीरा ऐड करके उसे ब्राउन होने तक भून रही हूँ और मेरा मसाला का पेस्ट बन चुका है। और इसमें क्या क्या ऐड कर रही हूँ, हल्दी और स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा अचार का मसाला। और ये देखिए मेरा मिर्चा ब्राउन हो गया है तो मैं प्याज ऐड कर दी हूँ। अब प्याज ऐड करने के बाद वो भी ब्राउन होने के बाद मैं मसाले ऐड कर दी हूँ। जब तक मेरा मसाला पक रहा है, इधर देखिए मेरा बेटा परेशान कर रहा था तो उसे बैठा दी थी। इधर देखिए मेरे फ्रेंड्स, मेरा मसाला पक चुका है, साइड साइड में तेल छोड़ चुका था तो मैं आलू ऐड कर दी हूँ। इसे भी अच्छे से पका लेंगे धीमी आंच में, ताकि नीचे पकड़े नहीं। देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा से बन रहा है, खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देखिएगा फ्रेंड्स। खाना बनाते समय ना डुग्गू बहुत परेशान करता है और कह रहा था मेरे को समोसे वाला आलू का पराठा चाहिए, तो मैं उसके आलू उबाल के रखी थी अलग से, तो उसके लिए अभी बनाऊंगी। जब सब्जी बन जाएगा तो मैं उसके लिए समोसे वाला आलू का पराठा बना के रखूँगी, दूंगी, फिर वो खाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा आलू भुन चुका है, अब मसाला भी पक चुका है, तो मैं पानी ऐड कर दी हूँ। पानी अपने अनुसार ऐड कर लेंगे जितनी ग्रेवी आप सभी को चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स मेरा सरसों की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है, कितना टेस्टी लग रहा है। इधर मेरा सरसों की सब्ज़ी बन गया है, तो मैं इसके लिए डुगू के लिए समोसे वाला आलू का पराठा बना रही हूँ। पहले इसके लिए बना लूँगी या फिर सबके लिए, फिर जैसे गोल वाला आलू का पराठा बनता है वैसे मैं बनाऊँगी, सिंपल सा। और डुगू के लिए ऐसे चाहिए कि मेरे को समोसे वाला ही चाहिए, तो फिर मैं इसके लिए बना रही हूँ। फर्स्ट टाइम बना रही हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरा ब्लॉग अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स, और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंच जाए। फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा फ्रेंड्स। मेरा पराठा बन गया है, डुग्गू को अब दे दूंगी खाने के लिए। ओके फ्रेंड्स, इस व्लॉग को यहीं समाप्त करते हैं, नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे। Bye bye, take care friends.